दोस्तों इस टाइम लगभग रात के दो बज रहे हैं जब मैं ये वीडियो शूट कर रहा हूँ, और कोई बड़ी बात होगी तभी मैं इस टाइम पर ये वीडियो बना रहा हूँ, अदरवाइज़ मैं बनाता नहीं। आराम से सोया हुआ था कि मेरे सब्सक्राइबर्स का मेरे पास मैसेज आता है व्हाट्सअप पे, और उन्होंने कहा कि राहुल जी जल्दी से ये ब्लॉग पढ़ो यार। तो जो मैंने ब्लॉग खोल कर पढ़ा तो उसमें इतनी अच्छी न्यूज़ थी, और ख़ास तौर पर प्ले स्टेशन यूजर्स के लिए, पी एस फोर यूजर्स के लिए, आज जिसके बारे में मैं एक्सप्लेन नहीं कर सकता और आप लोगों ने टाइटल में पढ़ ही लिया होगा। लेकिन यहाँ पर सिर्फ इसी बारे में बात नहीं करनी थी, अगर इसी बारे में बात करनी होती या यही इन्फॉर्मेशन देनी होती तो मैं एक शॉर्ट वीडियो में भी बता सकता था। लेकिन यहाँ पर बहुत कुछ है जो सोनी ने रिवील किया अपने अपकमिंग प्रोजेक्ट्स के बारे में, और God of War Ragnarok के साथ एक और गेम ऐसी है जो ट्रिपल ए टाइटल ही है, वो भी पी एस फोर के लिए अनाउंस हो गया। इसी के साथ डेज गॉन जिन कंपनी ने बनाई है बैंड स्टूडियो, उन्होंने भी अपनी गेम के बारे में बताया है। तो काफ़ी कुछ डिटेल में मैं आप लोगों को इस वीडियो में बताने वाला हूँ, तो प्लीज़ वीडियो को कहने वाली बात नहीं, एंड तक देखना। तो सबसे पहले हम बात कर लेते हैं God of War Ragnarok के बारे में। तो God of War Ragnarok जो कि हम सभी को लग रहा था, और मुझे तो बहुत ज़्यादा श्योर था कि ये गेम पी एस फोर पर नहीं आएगी, पी एस फाइव के लिए ही कंपनी रिलीज़ करेगी। और अक्सर होता ही यही आया है, जब गॉड ऑफ वॉर थ्री आई थी पी एस थ्री के लिए आई थी, उसे पी एस टू के लिए डेवलप नहीं किया गया था। और हमेशा जो सोनी कंपनी अपने कंसोल की सेल बढ़ाने के लिए ही एक्सक्लूसिव रखती है टाइटल्स को कि नेक्स्ट जेन कंसोल हमारे ज़्यादा से ज़्यादा सेल हो, और जब भी लोग परचेस करेंगे अगर वही सारी गेम प्रीवियस कंसोल पर भी प्ले हो जाएंगी तो फिर कोई क्यों नेक्स्ट जेन कंसोल परचेस करेगा। तो अगर God of War Ragnarok का कंपनी ने डिसीजन लिया है कि वो पी एस फोर पर भी इस गेम को रिलीज़ करेगी, तो उससे सीधा सी मतलब बिल्कुल ये बात हमें क्लियर हो जाती है कि सोनी को पी एस फाइव सेल करने के लिए किसी गेम को टारगेट करने की ज़रूरत नहीं है, उसका ऑलरेडी पी एस फाइव इतना ज़्यादा सेल हो रहा है। और इसका सबसे बेस्ट एग्जांपल है कि गॉड ऑफ वॉर, अनचार्टेड या लास्ट ऑफ अस जैसा कोई भी ऐसा टाइटल नहीं था। स्पाइडरमैन माइल्स मोरेल्स था, लेकिन वो कोई बहुत इतना बड़ा टाइटल नहीं था, वो भी पी एस फोर पे रिलीज़ हुआ, उसके बाद भी पी एस फाइव की सेल बहुत अच्छी रही। तो कंपनी को अब ऐसा बिल्कुल वो खतरे वाली बात नहीं है कि यार कोई अच्छे टाइटल हम एक्सक्लूसिव रिलीज़ करेंगे तभी हमारा कंसोल सेल होगा। तो एक तो ये रीज़न, एक ये डर ख़त्म हो गया कंपनी के दिमाग से कि हमारा पी एस फाइव तो ऑलरेडी बिक ही रहा है और आगे और ज़्यादा बिकेगा ही बिकेगा, तो हमें जो टारगेट है हमारा वो हम अचीव कर ही लेंगे। सेकंड पॉइंट पे बात ये आती है कि God of War Ragnarok को पी एस फोर के लिए इसलिए डेवलप किया जा रहा है जिससे क्योंकि पी एस फोर आपको पता है अराउंड वन फिफ्टी मिलियन से ज़्यादा उसके यूजर्स हैं, तो अगर कोई गेम सेल होती है, और गॉड ऑफ वॉर का आंकड़ा हम सभी जानते हैं कि अराउंड आप ये मान के चलो ट्वेंटी फाइव परसेंट मिनिमम मैं कह रहा हूँ, ट्वेंटी फाइव परसेंट लोग तो उस गेम को परचेस करेंगे ही करेंगे। और अगर ट्वेंटी फाइव भी करते हैं तो आप ये समझ लो कि वीक एक विद इन वीक के अंदर तो कितना बड़ा आंकड़ा बैठ जाता है यार। और एक गेम चार हज़ार रुपये की होती है, तो सोनी को मतलब एक वीकेंड के अंदर कितना ज़्यादा प्रॉफिट होने वाला है सिर्फ पी एस फोर से। बाकी पी एस फाइव पर जो लोग लेंगे वो तो लेंगे ही, तो उसमें तो कहने वाली कोई बात नहीं है। और पी एस फाइव को अभी 150 मिलियंस या कोई भी आंकड़ा पार करने में कुछ साल लगेंगे। तो एक सबसे बड़ी बात ये होती है प्रॉफिट की, और यही प्रॉफिट कंपनी ने स्पाइडरमैन माइल्स मोरेल से भी कमाया। और इस बारे में हम सब जानते हैं कि आजकल कंपनीज़ क्या कर रही हैं, और जितनी भी अदर कंपनीज़ भी हैं वो भी पी एस फाइव पर नए नए अपडेट देकर, कुछ नए डी एल सी देकर, अब जी टी ए फाइव है उस पर तो उसे, उसको तो ट्रोल भी किया काफ़ी लोगों ने, और उसके मतलब वो भी बनते रहते हैं स्पूफ वगैरह कि कंपनी क्या कर रही है। मतलब जी टी ए फाइव से वो पी एस थ्री में भी पैसा कमा चुकी है, पी एस फोर में भी, अब रिमास्टर्ड करके पी एस फाइव से भी पैसा कमाएगी। तो ऐसा कंपनी अक्सर करती रहती है। तो god of war Ragnarok को पी एस फोर पर लाने का यही टारगेट है, और इस गेम को डिले कर दिया तो मैं डिले नहीं कहूँगा, क्योंकि ये बात मैंने आप लोगों से पहले भी कही थी वीडियो में कि ये गेम 2022 में ही रिलीज़ होगी, 21 में तो कोई सवाल ही नहीं उठता। 21 में कंपनी ने यहाँ पर ये क्लियर किया है कि वो कोशिश करेंगे होराइजन फॉरबिडन वेस्ट को रिलीज़ करने की, और वो कोशिश क्या करेंगे यार, वो रिलीज़ करेंगे ही करेंगे, क्योंकि उनके पास दूसरा कोई ऑप्शन नहीं है। क्योंकि Ratchet and Clank Rift Apart को तो वो 11 जून को लेकर आ ही रहे हैं, और सोनी हमेशा हर साल दो बड़े टाइटल रिलीज़ करते ही करता है पूरे साल में। आप पिछले कित कई सालों का इतिहास उठाकर देख लो, आप पिछले साल तो बल्कि और ज़्यादा टाइटल इसलिए रिलीज़ करने पड़े क्योंकि उसे नेक्स्ट जेन कंसोल भी रिलीज़ करना था, तो एक ये सबसे बड़ा रीज़न है। तो और नेक्स्ट ईयर की जो उसकी प्लानिंग है वो एक तो ग्रैंड टूरिज्मो सेवन को रिलीज़ करने की है, तो ये दूसरा टाइटल है जो पी एस फोर पे आएगा, जो पहले पी एस फाइव के लिए कंपनी ने अनाउंस किया था। तो ये कोई बहुत बड़ा इशू नहीं है क्योंकि स्पोर्ट्स गेम को बहुत कम लोग खेलते हैं, फिर इसके लिए आपको एक अच्छा व्हील चाहिए अगर आपको प्रॉपर फील लेना है, उस गेम की हम बात नहीं करेंगे। लेकिन होराइजन भी पी एस फोर पे आ रही है। इसके अलावा सिर्फ एक Ratchet and Clank Rift Apart बचा है, मतलब मुझे लगता है उसे भी क्यों छोड़ा यार, मतलब पी एस फोर पे अगर आप रिलीज़ कर भी देते तो क्या होता, बस थोड़ी बहुत उस गेम की सेल हो जाती, बहुत ज़्यादा लोग तो उसे परचेस नहीं करेंगे, शायद हार्डली पाँच या छः परसेंट लोग परचेस करें जो प्ले स्टेशन यूजर्स हैं, दस परसेंट कर लेंगे, इससे ज़्यादा तो मुझे नहीं लगता कि उसकी सेल होने वाली है। तो मतलब समझ नहीं आता कि Ratchet and Clank Rift Apart क्या मतलब ऐसे इंजन पर तैयार हुई है कि जो वो पी एस फोर को सपोर्ट नहीं कर सकती। तो मतलब ये कोई लॉजिक वाली बात नहीं है, मेरे हिसाब से उस गेम को भी रिलीज़ ही कर देते जब सभी गेम को रिलीज़ करना ही था। तो मैं सिर्फ ये कह रहा हूँ कि मुझे अच्छा लग रहा है कि चलो पी एस फोर यूजर्स उस गेम को खेल पाएंगे, लेकिन जो लोग पी एस फाइव को परचेस करते हैं या जिन्होंने किया है तो उन्हें थोड़ा सा बुरा इसलिए लग सकता है यार कि हम नेक्स्ट जेन कंसोल परचेस इसलिए करते हैं कि क्योंकि हमें लगता है यार सोनी अब उसके लिए टाइटल बनाएगा, ना कि हमारे दिमाग में ये बात हो कि भाई ओल्ड जेन कंसोल के लिए भी बनेंगे और इस कंसोल के लिए भी बनेंगे। जैसे काफ़ी सारे लोग इस बात से नाराज़ थे कि अनचार्टेड फोर को पीसी पर क्यों लाया जा रहा है या डेज गोन को पीसी पर क्यों रिलीज़ किया गया, तो उनका नाराज़ होना जायज़ इसलिए है क्योंकि यार प्ले स्टेशन परचेज हम करी इस वजह से रहे हैं कि हमें वो गेम पीसी पर खेलने को नहीं मिलेगी, और पीसी पर अगर खेलने को मिलेगी और वो भी बहुत जल्दी क्रैक हो जाती है पीसी पर तो वैसे भी गेम्स, और नहीं भी होती तो सस्ती होती हैं स्टीम पर, तो, तो फिर क्यों क्यों प्ले स्टेशन लेगा यार। और पीसी पर हम अपने हिसाब से मोड वगैरह भी डाल सकते हैं, तो बहुत सारी लिबर्टी हमें पीसी में ऐसी मिल जाती है जो कंसोल कभी दे ही नहीं पाएगा।
तो ओवरऑल बस मैं ये कहना चाहता हूँ कि अच्छी बात है जिन लोगों ने अभी तक पी एस फाइव नहीं लिया या जिनकी पॉकेट मनी अलाउड नहीं करती कि भाई पॉकेट नहीं अलाउ करती कि भाई हम ले पाएंगे, तो पी एस फोर सबसे बेस्ट ऑप्शन है। और इससे कहीं ना कहीं पी एस फोर की अब कीमत बढ़ गई है। आने वाले टाइम में आपको थोड़ा सा सेल में भी फ़र्क देखने को मिलेगा इस चीज़ का। अब सेल बढ़ने वाली है पी एस फोर की दोबारा से। बाकी अगर आप में से कोई पी एस फोर परचेज़ करने में इंटरेस्टेड है तो एक बहुत नया पीस आया है मेरे पास, एक सब्सक्राइबर है, उन्होंने मुझे बताया है। अगर आप में से कोई परचेज़ करना चाहता है तो आप हमारी N F M N F M dot in at the rate Gmail dot com वाली मेल I D पर मेल कर सकते हैं, जो भी परचेज़ करना चाहे। उनका एक तरह से नया ही है, पी एस फोर ज़्यादा पुराना नहीं है, और उन्होंने जो कॉस्ट बताई है वो अट्ठारह हज़ार रुपये के आसपास की बताई है। तो अगर आप में से कोई इंटरेस्टेड होगा तो मेल कर सकता है। अब मैं आता हूँ दोस्तों डेज गॉन वाली कंपनी की तरफ। तो हम सभी को लग रहा था कि डेज गॉन भले ही बहुत ज़्यादा सक्सेसफुल ना रही हो, लेकिन बाद में उस गेम को काफ़ी ज़्यादा अप्रिशिएट किया गया क्योंकि शुरुआत में बग्स वगैरह थे। तो अब कंपनी उसका जो दूसरा पार्ट है वो उस पर काम कर रही होगी, लेकिन फिलहाल बैंड स्टूडियो ने बोला है कि वो डेज गॉन टू पर काम नहीं कर रही है, वो किसी दूसरी नई आई पर I P पर काम कर रही है और उसका नाम वगैरह अभी कुछ अनाउंस नहीं हुआ है, शायद नेक्स्ट ईयर तक वो अनाउंस करेंगे और बहुत जल्दी इस सब चीज़ों के बारे में हमें धीरे धीरे पता चलता रहेगा। तो अब तो बस आपको यही बताना था कि God of War Ragnarok P S four पर आ रही है, तो भाई आप मिठाई बांटो, थालियाँ बजाओ, जो भी करना चाहते हो वो कर सकते हो यार। बाकी हम लोगों को तो लगता है यार कि हमने पी एस फाइव परचेस किया था तो काश वो पी एस फाइव एक्सक्लूसिव होती तो और ज़्यादा एक्साइटमेंट होती हमारे दिमाग में। पर इस चीज़ के लिए ये माइंड मत करना कि हम नहीं चाहते कि आप लोग ना खेलें। तो ये सारे पॉइंट्स हो गए हैं, मैं फिर भी एक बार चेक कर लेता हूँ अपनी स्क्रीन पर कि मेरा कोई पॉइंट रहा तो नहीं। तो बस दोस्तों ये सारे पॉइंट्स मेरे कवर हो गए हैं। आपको ये वीडियो पसंद आई तो इसे लाइक करो, शेयर करो, चैनल को सब्सक्राइब करो, और जिन्होंने लास्ट तक देखी ये वीडियो तो प्लीज़ वो कमेंट करें लव गॉड ऑफ वॉर या लव जी ओ डब्ल्यू लिख दें तो वो भी चल जाएगा। तो इससे पता चलता है कि आप लोगों को गॉड ऑफ वॉर से कितना प्यार है। ये वीडियो सुबह छः बजे मैं टेलीकास्ट कर रहा हूँ, उसके लिए माफ़ी चाहूँगा, पर ये न्यूज़ ज़रूरी थी और मैं चाहता था कि सभी इंडियन यूट्यूबर में सबसे पहले मैं आप लोगों को ये न्यूज़ प्रोवाइड कराऊँ। Thank you very much.